नमस्कार विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम आंतरिक नियंत्रण के परिवेश के बारे में अध्ययन करें, एनवायरनमेंट ऑफ इंटरनल कंट्रोल कि उसको कौन-कौन से तत्व या कारक प्रभावित करते हैं। इससे इससे पहले वाले वीडियो में हमने जाना कि आंतरिक नियंत्रण होता क्या है। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको आंतरिक नियंत्रण के बारे में रिकेप कर लेते हैं। आंतरिक नियंत्रण संस्था के अंदर की एक व्यवस्था होती है जिसके अंदर एक संगठन की संरचना के हिसाब से क्या होता है कि इस प्रकार का सिस्टम डेवलप किया जाता है कि कोई भी नियम हो या किसी प्रकार का कोई वित्तीय दस्तावेज हो तो उस, उस, उसकी जांच की जाती है और वो उस, उस वो क्या होता है कि एक व्यक्ति विशेष उस पर हावी नहीं होता। इससे क्या होगा, उस संस्था में वित्तीय मामलों का हो चाहे प्रशासनिक मामलों का हो, एक कंट्रोल सिस्टम डेवलप रहता है। तो उसी चीज़ की अपन यहाँ पे चर्चा करेंगे कि वो तत्व कैसे प्रभावित करते हैं यहाँ पे। तो अपने पास सबसे पहला आता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ठीक है। पहला जो आंतरिक नियंत्रण को प्रभावित करेगा संगठना, संगठनात्मक संरचना। एक उपक्रम की संगठनात्मक संरचना जहाँ तक व्यवहारिक हो एक ढांचे की भूमिका निभाती है ताकि एक व्यक्ति को नियंत्रण तंत्र पर हावी होने से रोका जा सके तथा महत्वपूर्ण कार्यों के पृथक्करण की व्यवस्था की जा सके। मतलब अभी जैसे मान लीजिए कि जैसे कोई बिल बनाने वाला है, उसको इस बिल को पास करने की यदि परमिशन दे दी जाए या उसको अधिकृत, अधिकृत कर दिया जाए तो हो सकता है कि उससे गलती हो जाए, चा, न, चाहते न चाहते हुए भी गलती हो सकती है। कि जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, व्यक्ति है वो यदि वो बिल बनाने वाला है वो ही उसको पास करने वाला है, तो एक तो उससे मिस्टेक सब गलती हो गई, एक सामान्य वे में वो गलती कर दी उसने, ठीक है। एक होता है कि वो चाहकर मान लीजिए वो ही उस बिल को पास करने और बिल पास होना चाहिए था दस हज़ार का, उसने है ना बारह हज़ार का बिल पास कर दिया, वो चा मतलब चाहते हुए चाहते चाह कर मतलब उस व्यक्ति जिसका बिल था उसको लाभ पहुंचाने के लिए। तो यहाँ पे क्या है कि संगठन की संरचना का निर्माण इस प्रकार से किया जाए, ठीक है, जिससे क्या हो आंतरिक नियंत्रण का उद्देश्य पूर्ण हो सके। कि जैसे बिल बनाने वाला अलग होगा, बिल को चेक करने वाला अलग होगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि यदि उससे वो गलती हो जाती है तो वो दूसरा व्यक्ति उस गलती को डिटेक्ट कर सकता है, पकड़ सकता है, उसमें सुधार करवा सकता है। अब एक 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 चीज़ तो ये आ गई। दूसरा है, बनाने वाला भी वही है, पास करने वाला भी है वही है, और चेक पे साइन करने वाला भी वही है। तो इससे क्या होगा, गलती होने का चांसेस बहुत अधिक बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे संगठन की संरचना बहुत महत्वपूर्ण है। फिर आता है महत्वपूर्ण कार्यों के पृथक्कीकरण, मतलब यहाँ पे हो गया कि कार्य का जो भी अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग कार्य आवंटित किया जाएगा। फिर आता है प्रबंधकीय अधीक्षण, मैनेजमेंट सुपरविजन, ठीक है। अभी होता क्या है कि यदि एक ही व्यक्ति को सुपरविजन दे दिया जाए या फिर जो कार्य कर रहा है उसको ही सुपरवाइजर लगा दिया जाए, तो उससे भी क्या होगा, आंतरिक नियंत्रण प्रणाली प्रभावित होगी। प्रबंध आंतरिक नियंत्रण के तंत्र को सुझाने व बनाए रखने के लिए उत्तरदायी होता है। अप, अपनी अधिक क्षणीय जिम्मेदारियों के परिचालन में प्रबंध को नियमित आधार पर आंतरिक नियंत्रण की पर्याप्तता की समीक्षा करनी चाहिए ताकि ये आश्वासन मिल सके कि सभी महत्वपूर्ण नियंत्रण प्रभावी तौर पर क्रियान्वित हो रहे हैं। कई बार क्या होता है, किसी एस्टेब्लिशमेंट में जो सुपरवाइज़र होता है उसी को ही किसी कार्य में लगाए दिया जाता है और वो ही उस कार्य का सुपरविजन करता रहता है और वो ही उसको डील करता रहता है। तो ऐसे इस ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि जो मैनेजमेंट सुपरविजन है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होता है और उससे जो संस्था की आंतरिक नियंत्रण प्रणाली है वो प्रभावित होती है। ये इसलिए क्या होगा कि इसकी समीक्षा करना भी आवश्यक होता है। फिर थर्ड है पर्सोनेल, कर्मचारीगण। किसी भी तंत्र का उचित क्रियान्वयन उसको चलाने वाले लोगों की योग्यता व ईमानदारी पर निर्भर करता है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, यदि कोई व्यक्ति पूर्णतः ईमानदार है और अपने कार्य के प्रति निष्ठावान है तो उस संस्था में आंतरिक नियंत्रण प्रणाली ज़्यादा प्रभावशाली होगी। कि हो सकता है कि जैसे संगठनात्मक संरचना किसी ऑर्गेनाइजेशन की बहुत अच्छी हो, जैसे पाँच लोग हैं किसी दस्तावेज को या किसी लेखे को चेक कर रहे हैं और यदि वो पाँचों लोग एक जगह मिल जाते हैं किसी विषय को लेकर और वो नियमानुसार नहीं है, तो वहाँ पे क्या होगा, संगठनात्मक संरचना वाला जो कारक है वो क्या हो जाता है, उस आंतरिक नियंत्रण प्रणाली को प्रभावित कर सकता है। तो उस केस में क्या होगा कि उनमें से यदि एक भी व्यक्ति अपना कार्य के प्रति निष्ठावान है और ईमानदार है, योग्यता रखता है, तो उस केस में क्या होगा कि वो आंतरिक नियंत्रण प्रणाली प्रभावशाली बनी रहेगी। अतः कर्मचारीगण समुचित रूप से योग्य, प्रशिक्षित व अनुभवी होनी चाहिए। यहाँ पे ये भी है कि जैसे मान लो कि बिल का मेकर है, ठीक है, यदि वो मेकर बिलिंग बाउचिंग करना अच्छे से जानता है, तो यहाँ पे क्या होगा, अपने आप ही आंतरिक नियंत्रण प्रणाली में इम्प्रूवमेंट आएगा, क्योंकि वो उस विषय की विशेष योग्यता रखता है। उससे क्या होगा, गलती करने के चांसेस कम होंगे और उससे आंतरिक नियंत्रण प्रणाली और अधिक प्रभावशाली होगी। और यहाँ पे ये भी ध्यान रखना आवश्यक है कि जिस व्यक्ति में जिस प्रकार की योग्यता है उस व्यक्ति को उस पद के अनुरूप कार्य दिया जाता है, तो उस कार्य की कार्यकुशलता भी अधिक प्रभावशाली होगी और आंतरिक नियंत्रण प्रणाली भी प्रभावशाली होगी। तो इस प्रकार से ये तीन कारक हो गए जो आंतरिक नियंत्रण परिवेश को प्रभावित करते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, एक मैनेजमेंट सुपरविजन और एक पर्सोनेल। इसमें आपको कहीं पे भी किसी भी प्रकार की मतलब रटने की ज़रूरत नहीं है, आप इस इनके कॉन्सेप्ट को समझोगे तो ये अपने आप ही आपको समझ में आने लग जाएंगे। कि एक एग्जाम्पल लेके अपन इस चीज़ को समझेंगे तो आराम से समझ में आ जाएंगे।